Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. कई दिनों के बाद मार्केट का माहौल थोड़ा अच्छा देखने में यहाँ पे लग रहा है बिटकॉइन के प्राइस में, और अगर ऑल्ट कॉइन्स के प्राइस में देखें तो एक पंप यहाँ देखने को मिला है। क्या इसके पीछे के रीजंस है जिनकी वजह से ये पंप हुआ है और बिटकॉइन का प्राइस यहाँ से कहाँ आने वाले टाइम में हमें जाता हुआ देखने को मिल सकता है, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। कौन से इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो जिसका इंपैक्ट बिटकॉइन पे पड़ रहा है, उनको भी यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले चलते हैं क्रिप्टो एनालिस्ट के ऊपर। मार्केट कैप 5.5% अप, वॉल्यूम बहुत टाइम के बाद 100 बिलियन डॉलर के नियर अबाउट यहाँ पे पहुंच रहा है। 37.5% का वॉल्यूम अप है, इनफ्लो का कोई डेटा नहीं है। Fear and greed index greed 70, पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स यहाँ पे बाय के तरफ, और अगर हीट मैप देखें तो सब कुछ हरा देखने को मिल रहा है। अब गिरा वो है, वो है यहाँ पे टॉन कॉइन। टॉन के बारे में आप लोगों को दो दिन पहले ही मैंने चीजें बोल दी थी कि सब कुछ ओवरबॉट है, टॉन का प्राइस नीचे आ सकता है। बीटीसी अगर देखेंगे 6.33% अप, इथीरियम 3.60% अप, सोलाना के बारे में बात करेंगे 12.5% अप, नियर के बारे में बात करेंगे 17% अप, ग्राफ के बारे में बात करेंगे 16%। सारे के सारे ऑल्ट कॉइन्स यहाँ पे एक अच्छी रैली दिखा रहे हैं। बिटकॉइन की बात करेंगे, जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, बिटकॉइन का प्राइस है 65,831। और हुआ क्या, अगर आप ये पूरे का पूरा पैटर्न देखते हैं तो पिछले इतने दिनों में जितने पैटर्न्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था वो सारे के सारे यहाँ पे ब्रेकआउट हुए। चाहे हम लोग फोर आवर में हेड एंड शोल्डर की बात करें, हमने इसके बारे में डिस्कस किया था, चाहे हम यहाँ पे फॉलिंग वेज के बारे में बात करें, ये सारी चीजें यहाँ से फाइनली ब्रेकआउट हुई हैं। इंपॉर्टेंट चीज अगर आप देखेंगे मार्केट में, अगर मैं तीन मिनट की कैंडल में जाऊं, रियल पंप आपको जो था वो मार्केट में यहां देखने को मिला है। ये एक पंप था। इनफैक्ट तीन मिनट की भी नहीं, ये एक ही मिनट की कैंडल थी जो बिटकॉइन को 62,000 से सीधा 64,000 पे दो हजार डॉलर का पंप इस एक कैंडल ने कर दिया और उसके बाद मार्केट आपको अपना मोमेंटम दिखाता रहा। क्या रीजन थे इस पंप के, थोड़ी देर में इस चीज को डिस्कस करेंगे। पर अब आने वाले टाइम में हमें बिटकॉइन का किस चीज के बारे में यहाँ पे ध्यान रखना है, इस चीज के बारे में एक बार बहुत क्विकली यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखो, पहली चीज हमारे पास ये जो एरिया था, मैं इसको फोर आवर चार्ट में करता हूं। हमारे पास ये जो एरिया था ना, ये हमारा सपोर्ट जोन था जहां से सपोर्ट हमारा फिलहाल कंफर्म हुआ है। अब ये हमारे पास अगला रेजिस्टेंस जोन है जो कि हमारे पास थर्टी, सिक्सटी सेवन थाउजेंड पे है। ये इंपॉर्टेंट है अभी यहाँ पे ब्रेकआउट करना। मेरे को, मैं पर्सनली यहाँ पे जो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो इस, इस पैटर्न के लिए कर रहा हूँ कि यहाँ से ना भी कुछ इस तरीके से एक पैटर्न देखने को मिल सकता है कि हम लोग फिर नीचे आए और फिर से इस एरिया को टेस्ट करें जो कि 64,000 पे होगा, और उसके बाद एग्जैक्ट आपको पता चलेगा कि बिटकॉइन का मोमेंटम किस तरीके से यहां देखने को मिल सकता है। अगर यहां पे सपोर्ट कंफर्म होता है फिर एक रैली आपको देखने को मिलेगी और वो रैली हो सकता है इस एरिया को तोड़ दे और तब हम लोग फिर से बिटकॉइन का जो लास्ट ऑल टाइम हाई था उधर की तरफ पहुंच जाएंगे। और अगर आप ध्यान से देखें ना, जब ये लेवल पे बिटकॉइन टेस्ट करने आएगा उसी टाइम पे इस पैटर्न के अकॉर्डिंग भी हम लोग इस जगह पे टेस्ट करने आने वाले हैं यहाँ पे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है फिर से कि अगर बिटकॉइन दोबारा इस जगह पे आए, क्योंकि नॉर्मली जब भी बिटकॉइन किसी सपोर्ट को तोड़ता है तो वो सपोर्ट को दोबारा कंफर्म करने आता है और उसके बाद ऊपर की तरफ रैली लगाता है। तो ये एरिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ब्रेक करना, और इसके लिए हो सकता है बिटकॉइन के प्राइस में थोड़ा करेक्शन आप लोगों को देखने को मिले डेढ़ हज़ार डॉलर का, और उसके बाद एक रैली आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिले। तो अगर इस जगह पे दोबारा हमारा कंफर्म होता है सपोर्ट तो एक अच्छी रैली की यहाँ पे उम्मीद है। 59,000 पे हम लोगों ने ऑलरेडी एंट्री बनाई थी जब बिटकॉइन इस लेवल पे था, वहां से ऑलरेडी काफी अच्छा जो रिजल्ट है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। उससे नीचे यहाँ पे बिटकॉइन गया नहीं है, तो उसी एरिया पे आप अपनी एंट्री बना के रखिएगा। फिलहाल एंट्री को निकालने की जरूरत नहीं है जब तक बिटकॉइन अपना मेन एरिया पे जो कि 70,000 का रहेगा उसको टेस्ट करने नहीं आता। अब यहां से बुलिश होने की कब जरूरत है, जब आप एक्चुअल में बोलेंगे कि हाँ यार अब यहां से लग रहा है अब बिटकॉइन एक पैराबॉलिक रन में जाएगा। तो उसके लिए देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैंने बहुत बार आप लोगों को बोला है कि जो बिटकॉइन का लास्ट ऑल टाइम हाई बना था जो कि था यहाँ पे 69,000 के लेवल का, उसके ऊपर वीकली कैंडल और शॉर्ट शॉर्ट के लिए उसके ऊपर एक मंथली कैंडल अगर हमारी क्लोज हो जाती है, वहां से आपको असली bullrun यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके अलावा इस तरीके के पंप जो अभी हमें देखने को मिले, हम लोगों ने पहले भी बात करी थी 60 से लेके 70,000 की रेंज के बीच में बिटकॉइन यहाँ पे मूव करता रहेगा। तो जब हम लोग दोबारा इस एरिया को टच करने आएंगे, यहाँ पे तोड़ते हैं और उसके बाद इंपॉर्टेंट रहेगा ये एरिया के ऊपर बिटकॉइन जाता है या नहीं जाता, नहीं जाएगा तो फिर से 60,000 का लेवल आप लोगों को देखने को मिल सकता है। सिंपल सी चीज ये है कि जब बिटकॉइन के प्राइस में एक रैली देखने को मिलती है तो वहां पे ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, और जब करेक्शन देखने को मिलता है तो वो टाइम पे ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिस तरीके से बिटकॉइन का प्राइस मूव कर रहा है थोड़े टाइम के लिए साइडवेज कर सकता है, पर अगले साल आपको बहुत अच्छी जगह पे बिटकॉइन का प्राइस और अच्छे ऑल्ट कॉइन्स जाते हुए आप लोगों को देखने को मिलेंगे। अपडेट्स की तरफ चलते हैं, सबसे पहले चलते हैं क्या हुआ ईटीएफ में। कल काफी अच्छा पॉजिटिव दिन यहाँ पे रहा है। blackrock सरप्राइजिंगली अभी भी बाय नहीं कर रहा है, पर कल के दिन में सबने बाय करा है। चाहे आप बात करेंगे यहाँ पे ग्रे स्केल की या आप बात करें यहाँ पे फिडेलिटी की, सबने बाय करा है। टोटल अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो 4601 बीटीसी बाय करेंगे, ग्रे स्केल ने 410 बीटीसी और हाईएस्ट बीटीसी जो थे वो यहाँ पे फिडेलिटी ने बाय करे 1996 बीटीसी। बड़ा अपडेट यहाँ पे एक और, मिलेनियम मैनेजमेंट। मिलेनियम मैनेजमेंट की अगर आप बात करते हैं तो ये करीब 61 बिलियन का एसेट संभालते हैं, 61 बिलियन का। और जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग इन्होंने दो पर दो बिलियन का दो बिलियन का इन्वेस्टमेंट बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ के शेयर में यहाँ पे करा है। आप देखो 61 बिलियन का जो एसेट संभाल रहा है वो दो बिलियन को सीधा बिटकॉइन में यहाँ पे लगा रहा है। नियर अबाउट तीन परसेंट एसेट जो है बिटकॉइन के ऊपर यहाँ पे आ गया। अब आप समझो जो ट्रिलियन संभाल रहे हैं, अगर उन्होंने अपना दो तीन परसेंट बिटकॉइन में डाल दिया तो बिटकॉइन के प्राइस में क्या आप लोगों को रैली यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके बाद अगला अपडेट यहाँ पे सीएमसी ग्रुप शिकागो का जो है वो भी प्लान कर रहे हैं अपना बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ लेके आने का। यूएस के स्पॉट ईटीएफ ने एक लिटरली माइलस्टोन सेट किया है जिसको बाकी के जो लोग हैं वो यहाँ पे कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल एग्जैक्ट डेट के बारे में अपडेट नहीं है, पर प्लान ये इस बारे में यहाँ पे कर रहे हैं। दूसरा लिक्विडेशन का बड़ा इंटरेस्टिंग डेटा देखने को मिला और वो डेटा को ना अगर आप 30 मिनट पे कर दे तो आप लोगों को मैं ठीक से दिखा सकता हूँ इसको। इनफैक्ट 15 मिनट पे भी देखें क्या मैं आप लोगों को वो, हाँ ये देखो 15 मिनट में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो करीब 23 मिलियन डॉलर का लिक्विडेशन सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट में यहाँ पे। रीजन था इन सब चीजों के पीछे का और बिटकॉइन के प्राइस के पंप का, वो है यहाँ पे जो एक अपडेट टेलीग्राम पे दिया था, वो था यहाँ पे cpi का डेटा जिस तरीके से आया है। cpi का डेटा जो एस्टिमेटेड था आया वही है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या हुई है जिसने मार्केट को एकदम से रैली दी है, वो है यहाँ पे रेट कट। इसीलिए cpi के डेटा के बारे में पिछले तीन दिनों से हम लोग बात कर रहे थे, बहुत बार आप लोगों के सामने मैं रेट कट के बारे में बात करता हूं। आप देखो हल्का सा रेट कट का शिफ्ट चेंज हुआ है और ये बिटकॉइन के प्राइस में पंप आप लोगों को देखने को मिला है। एक्चुअल में दो तीन रेट कट अगर लगातार हो गए तो आप देखो बिटकॉइन का प्राइस कहां जाता है वो देखने को मिले। तो रियल रीजन बिटकॉइन के प्राइस के पंप के वो ये है। अभी तक उम्मीद ये थी कि सितंबर मंथ में हमें जो रेट कट देखने को मिलेंगे उसके चांसेस थे 49.6 यहाँ पे। ये मैं आप लोगों को डेटा दिखा रहा हूं 10 तारीख का, 10 मई का। अगर आप यहाँ पे जुलाई की बात करते हैं तो जुलाई में रेट कट के चांसेस थे 30 परसेंट के, और अगर आप यहाँ पे जाते हैं जून में तो जून में रेट कट के चांसेस थे यहाँ पे 8.5 परसेंट के। करंट डेटा अब आपको मैं दिखाता हूं यहाँ पे क्या चल रहा है। अभी जून के चांसेस हैं 8.4। अगर आप पहले भी देखेंगे तो पहले जून के चांसेस थे 8.5, अब हो गए हैं 8.4। जुलाई में अगर आप बात करते हैं, जुलाई में अब रेट कट के चांसेस हैं 32.5। पहले अगर आप देखोगे कितने थे 30। पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज हुई है सितंबर के मंथ में, क्योंकि पहले से उम्मीद लगाई जा रही है सितंबर के महीने में रेट कट होगा। सितंबर के महीने में अगर आप रेट कट की बात करते हो 5 से लेके 5.25 के जो 49 थे परसेंट चांसेस थे वो यहाँ से बढ़ के हो गए हैं अभी 52.7 और जो 4.75 से 5 के चांसेस पहले थे यहाँ पे 17%, वो बढ़ गए हैं यहाँ पे 21%। अगर हम लोग बात करते हैं नवंबर की, तो नवंबर के जो पहले चांसेस थे रेट कट के 5 से लेके 5.25 के, वो थे 43%, वो बढ़ के अब हो गए हैं 40%। लेकिन, लेकिन जो चांसेस थे 4.75 से लेके 5 के, वो 28% थे, वो बढ़ के हो गए हैं यहाँ पे 34%। तो जो इन्वेस्टिंग डॉट कॉम में अगर आप जाएंगे, जो रेट कट के चांसेस हैं वो काफी ज्यादा सितंबर के महीने में बढ़ गए हैं और नवंबर के महीने में और ज्यादा रेट कट के चांसेस बढ़ गए हैं। तो जैसे ही रेट कट का अनाउंसमेंट होगा, मार्केट में एक रैली हमें देखने को मिल सकती है। उन्हीं सब चीजों की वजह से बिटकॉइन के प्राइस में ये जो एक पंप आया है इतना बड़ा, वो यहाँ पे देखने को मिला है। यूएस का रेट कट, यूएस का मार्केट, इसीलिए हम लोग उसके बारे में बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप देखिए, अगर उस यूएस मार्केट के अगर इस बार फिर से ट्रंप आ जाते हैं जो पूरे क्रिप्टो के फेवर में है, तो पूरे का पूरा मार्केट के जो सूरत है ना, वो हमें चेंज होती हुई यहाँ पे देखने को मिल सकती है। इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पे, ये चीजें आपको ये बताती हैं कि किस तरीके से क्रि-, अ, CRYPTO MARKET में चीजें चल रही हैं यहाँ पे, और स्कैम में नहीं आना है। 1 मिलियन न्यू टोकन अप्रैल से अब तक बने हैं cryptocurrency मार्केट में, और इसमें सरप्राइजिंगली अगर हम लोग देखें तो 3,70,000 इथीरियम पे आए हैं और 6,40,000 टोकन सोलाना के ऊपर आए हैं, जिसमें से ज्यादातर मीम कॉइन है। अप्रैल में 2 महीने के अंदर अगर आप देखें तो 6 लाख से ज्यादा मीम टोकन सोलाना के ऊपर आए हैं। इसमें 90% टोकन ऐसे होंगे जो बंद हो जाएंगे, जिनकी वेबसाइट भी रिन्यू नहीं होगी अगले साल। तो जब भी आप इन्वेस्ट करते हैं मीम टोकन पे स्पेसिफिकली थोड़ा सोच समझ के इन्वेस्ट करिए। नए टोकन भी अगर आए हैं तो उन पे पहले अपनी रिसर्च करिए, उसके बाद यहाँ पे आप इन्वेस्ट करिए, नहीं तो नुकसान जो है आपको यहाँ पे हो सकता है। बिटकॉइन का क्या एक्सपेक्टेशन है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे ऑलरेडी बता दिया है, उसको थोड़ा सा आप मॉनिटर यहाँ पे कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा दिन भर जो भी CRYPTO MARKET के अपडेट्स रहेंगे वो क्विकली टेलीग्राम पे आप लोगों को मिल सकेंगे, जिसके लिए टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.